Hello everyone, welcome to my YouTube channel Shubh Shubh Bolo. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। Thank you so much इतना ज़्यादा प्यार देने के लिए। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप कमेंट्स में आके बोलते हैं कि मेरा जो रीडिंग है वो मैक्सिमम लोगों के साथ रेजोनेट कर रहा है, मैच कर रहा है। और जिन्होंने कल का रीडिंग नहीं देखा उनको मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आप कल का रीडिंग ज़रूर देखिएगा। नो कॉन्टैक्ट का बहुत ही पावरफुल और बहुत ही अच्छा रीडिंग था कल। सो, आज हम लोग जो रीडिंग करने वाले हैं वो है think about five questions and get answer. आप पांच क्वेश्चन कुछ भी आपका uh, जो कि लॉजिकल होना चाहिए, सेंसिबल होना चाहिए, प्रैक्टिकल होना चाहिए, इस तरह का कोई क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन आप सोचेंगे और हम चेक करेंगे कि उसका आंसर येस और नो में क्या आता है। तो ये एक जनरल रीडिंग होगा, ये आपके साथ मैच कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है, बट अगर मैच करता है तो I will be very happy. अगर मैच नहीं करता है तो और भी इस तरह का वीडियोस मेरे चैनल में अवेलेबल है, आप वो चेक कर सकते हो। रीडिंग जो है वो कभी कभी टाइमलेस रीडिंग होता है मेरा, तो take it how it resonates. Okay, so let's see, start करते हैं और हम चेक करेंगे पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आप सोच लीजिए और हम चेक करते हैं कि उसका आंसर क्या निकलता है। Okay, let's see what is the answer for the first question. मैं बार बार बोल रहा हूं, क्वेश्चन प्रैक्टिकल होना चाहिए, सेंसिबल क्वेश्चन होना चाहिए। कुछ भी उल्टा सीधा अजीबो गरीब क्वेश्चन अगर आप सोचेंगे तो आप जो आंसर निकलेगा वो शायद आपके साथ मैच ना खाए। Okay, so let's see for the answer for the first question is six of cups, king of cups. Beautiful, beautiful. And so पहला जो भी uh, मुझे नहीं पता कि क्या क्वेश्चन है, बट uh, जो भी जिस भी सेक्टर का ये क्वेश्चन है, it's a big yes. Okay, it's a yes and बहुत ही बहुत ही खूबसूरत सा एनर्जी है। इस क्वेश्चन रिगार्डिंग जो भी एनर्जी होगा वो बहुत खूबसूरत एनर्जी है। अगर आपने आ, पैसे के बारे में सोचा था या लव के बारे में सोचा था तो there is a chance of reconciliation, या ऐसा हो सकता है कि आप पुराना कुछ चीज़ें, पुराना फाइनेंस का स्टेटस या कुछ भी, पुराना हेल्थ, पुराना जो भी आपका क्वेश्चन था, तो हो सकता है कि थोड़ा सा नॉस्टैल्जिक आप फील करो और या पुराना कोई इंसान आपकी ज़िंदगी में आए या पास्ट पर्सन का आना। अगर लवर्स है तो there is a chance of reconciliation का भी, इस तरह का भी एक एनर्जी है। सभी के साथ शायद ये रेजोनेट नहीं करेगा, बट uh, कुछ लोगों के साथ डेफिनेटली ये कर सकता है। It's a general reading, तो उसको उस हिसाब से लीजिएगा, but it's a yes, yes. Okay, let's see what is the answer for the second question. Second question आप सोच लीजिए, अगर uh, अगर आपको लगे आप वीडियो को पॉज करके सोच के then answer check कर सकते हैं। Okay let's see what is the answer for the second question okay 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 hmm oh six of wands I think इसका भी it's a big yes okay it's a big yes success victory मुझे नहीं पता कि क्या क्वेश्चन है आपका, किस सेक्टर का क्वेश्चन है फाइनेंस रिलेटेड है कि health related family lover marriage life I don't know क्या है, जो भी है question it's a yes okay it's a very big yes beautiful beautiful energies are very aligned अभी पॉजिटिव एनर्जीज आर अलाइंड सो आपका जो रीडिंग कल का भी बहुत ब्यूटीफुल रीडिंग था। मैं इसीलिए बोल रहा हूँ कि आप चेक कर सकते हैं। आज का भी अभी तक तो बहुत पॉजिटिव जा रहा है reading let's see let's see what is the answer for the third question third question का क्या आंसर निकलता है? सिक्स ऑफ़ कप मेरे आजकल ये हो रहा है, मैंने लास्ट टाइम भी बोला था मेरे वीडियो में कि आजकल जो है मैं देख रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा रिपीट कार्ड्स निकल रहे हैं। तो कंफर्मेशन भी बार बार डबल टाइप का कंफर्मेशन आता है सेम कार्ड निकलता है बार बार आफ्टर शफलिंग ऑल्सो तो six of cups it's a big yes जो भी आपका थर्ड क्वेश्चन है, बहुत ही बड़ा एक यस uh, है। So okay bottom of the deck the devil card okay it's a yes but थोड़ा सा ध्यान से हाँ। जो भी है, मुझे नहीं पता क्या क्वेश्चन है but be a bit careful yes है बट uh, आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। Okay let's see what is the answer for the fourth question आपका फोर्थ क्वेश्चन का क्या आंसर निकलता है? Let's see okay two of wands okay bottom of the deck is king of cups okay so इसका आंसर भी हम लोग अभी फ़िलहाल के लिए वेरी स्मॉल यस ओके क्योंकि bottom of the deck king of cups अच्छा पॉजिटिव कार्ड है। So it's a very small yes मतलब बहुत ज़्यादा हाँ यस टाइप का नहीं है। Uh, जो भी है क्वेश्चन हो सकता है कि इसका जो यस वाला जो पोर्शन है ये कुछ दिनों बाद हो। इमीडिएटली इसका रिज़ल्ट आपको ना दिखे। थोड़ा टाइम टेकिंग हो सकता है। तो उस हिसाब से इसको लीजिएगा। यस है पॉजिटिव कार्ड पॉजिटिव है पर इमीडिएटली इसका इफ़ेक्ट शायद आपको ना दिखे या बहुत बड़ा यस ना हो मतलब इसका आउटकम बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं हो सकता है ठीक ठाक moral more or less okay type का होगा okay बट नेगेटिव नहीं होगा। Let's see what is the outcome for the fifth question and final question fifth final question final question का क्या आउटकम निकलता है? Let's see what is the answer for the final question three of pentacles the chariot. Okay so it's a yes. It's a yes. Again it's a yes. So uh, अब आज का रीडिंग भी बहुत पॉजिटिव गया। I think energies बहुत अच्छा है अभी। Uh, आज का भी सारा क्वेश्चन यस ऑलमोस्ट सभी पॉजिटिव है बहुत ही यस गया है। I am very happy very happy so मुझे नहीं पता क्या क्वेश्चन था बट ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चंस का आंसर यस है। Again I repeat that जो भी आपका क्वेश्चंस uh, था वो लॉजिकल प्रैक्टिकल सेंसिबल होना चाहिए। कोई भी अनाप शनाप कुछ भी अगर क्वेश्चन आपने किया होगा या सोचा होगा या आप जो भी है तो वो रेजोनेट नहीं करेगा इसके साथ। प्लेन एंड सिंपल ओके और ये एक जनरल एनर्जी भी है सो जनरल रीडिंग है। आपके साथ मैच कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है तो उस हिसाब से इसको लीजिएगा। बट अगर मैच करता है तो आई बी वेरी हैप्पी क्योंकि पॉजिटिव कार्ड्स आए हैं और काफ़ी सारा येस है तो okay let's see any spiritual message for you let's see spiritual messages क्या निकलता है? Okay eight of swords and nine of cups hmm hmm okay ये थोड़ा सा ट्विस्ट uh, इसमें यूनिवर्स ने डाल दिया। इतना अच्छा अच्छा होते हुए लास्ट में थोड़ा सा ट्विस्ट डाला है। ओके सो बेसिकली जो है uh, आपको आप uh, आपको थोड़ा सा पॉजिटिव माइंडसेट में अभी रहना होगा। ओके हो सकता है कि आपका अभी मेंटली आप थोड़ा सा डिस्टर्ब्ड हैं। एक मेंटल जेल टाइप का अभी सिचुएशन आपका चल रहा है या हो सकता है कि आप you are unable to see the clear picture या काफ़ी स्टिफ स्टिफनेस है किसी स्टक एनर्जी में आप हो हो सकता है। हमेशा लव सिचुएशन में होगा ऐसा नहीं कुछ और भी रीजंस हो सकता है। फाइनेंस का हो सकता है करियर हो सकता है हेल्थ का भी कुछ इश्यूज हो सकता है कुछ भी अगर है तो यूनिवर्स का यही मैसेज है कि आपको थोड़ा सा पॉजिटिव माइंड सेट पे रहना होगा कि अल्टीमेटली चीज़ें पॉजिटिव होगा और सब सही हो जाएगा okay everything will be fine ये सोच के आपको रहना है। इस इस पॉजिटिव मोड में आपको रहना है तो जाके वो चीज़ जो भी आपने मैनिफेस्ट किया है, वो मैनिफेस्टेशन आपका पूरा होगा और जो विश है वो आपका फुलफिल होगा। तो आपको पॉजिटिव माइंडसेट पे अभी रहना है। बहुत ज़्यादा अगर आप ओवर कॉन्फिडेंस हाँ ओके सो इतना सारा यस आ रहा है, कल का रीडिंग भी बहुत पॉजिटिव था तो इस चक्कर में अगर आपके अंदर थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंस भी आ रहा है तो यूनिवर्स ने आपको इसी मैसेज के थ्रू ये थोड़ा सा वार्न कर दिया कि बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस भी नहीं होना चाहिए। आपको एक पॉजिटिव माइंडसेट रख के अपना काम करना होगा, तब जाके वो विश फुलफिलमेंट होगा। अगर बहुत ज़्यादा आप ओवर कॉन्फिडेंस दिखाएँगे तो आउटकम नेगेटिव हो सकता है ओके सो it's warning समझ लीजिए या एक एक तरह से बहुत ही खूबसूरत सा गाइडेंस था। So okay beautiful so will see you in the next video हम लोग आगे भी और भी वीडियोस लेके आएँगे एंड uh, तब तक के लिए एंजॉय because सारे कार्ड्स तो अच्छे आए हैं। ओके?